आप सभी का स्वागत Jus Hindi के इस प्रोग्राम डिकोड द कोट्स में। लोकसभा चुनावों से पहले गठित विपक्षी गठबंधन इंडिया में भले ही कांग्रेस और आम आदमी पार्टी साथ साथ हों, मगर पंजाब की सियासत में दोनों साथ साथ चलने को तैयार नहीं दिख रहे हैं। पंजाब में कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के भारतीय राष्ट्र विकासात्मक समावेशी गठबंधन से अलग हटकर चुनाव लड़ने के संकेत सामने आए हैं और दोनों ही राजनीतिक दलों के नेताओं ने ये संकेत देने शुरू कर दिए कि दोनों पार्टियां राज्य में अलग-अलग चुनाव लड़ेंगी। इसी को लेकर हम सबसे पहले आपको टेक्स्ट के माध्यम से उन लीडर्स के स्टेटमेंट से रूबरू करवाना चाहेंगे। सबसे पहले आपको नेता प्रतिपक्ष प्रताप सिंह बाजवा की स्टेटमेंट से रूबरू करवाएंगे कि उन्होंने क्या कहा है। नेता प्रतिपक्ष प्रताप सिंह बाजवा का कहना है कि पंजाब में कांग्रेस को अकेले ही चुनाव लड़ना चाहिए और भाजपा का विरोध करने के लिए बाद में एकजुट होना चाहिए। और इसी बीच पंजाब के कैबिनेट मंत्री का बयान आया कि पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने स्पष्ट कर दिया है। क्या कुछ उन्होंने कहा है वो भी देख लेते हैं। उन्होंने कहा है कि आम आदमी पार्टी को पंजाब की सभी तेरह सीटों पर चुनाव लड़ने के लिए तैयार रहना चाहिए। भगवंत मान ने यह भी कहा है कि पंजाब में आम आदमी पार्टी किसी भी गठबंधन के हक में नहीं है। तो देखिए, इस तरीके के अलग-अलग स्टेटमेंट निकलकर सामने आ रहे हैं, जिसमें एक अलग ट्रैक पर अब चलेगी आम आदमी पार्टी। और इसी के साथ, अ, हम आपको आप प्रवक्ता मलविंदर सिंह कंग ने क्या कहा है वो भी दिखा देते हैं। उन्होंने कहा है कि हम स्वतंत्र रूप से चुनाव लड़ेंगे। और इस बीच पर्यटन मंत्री अनमोल गगन मान, जो कि सिंगर भी हैं, उन्होंने कहा है कि आप और कांग्रेस का कोई गठबंधन नहीं होगा। उन्होंने क्या कहा है जरा वो भी देख लीजिए। वो कहते हैं कि आम आदमी पार्टी और कांग्रेस का कोई अलायंस नहीं होगा और आप राज्य की सभी तेरह सीटों पर <clears throat> चुनाव लड़ेगी। कांग्रेस के साथ गठबंधन नहीं करने का निर्णय सीएम मान के नेतृत्व में आम आदमी पार्टी की राज्य इकाई द्वारा लिया गया है। कांग्रेस चाहेगी कि गठबंधन हो, लेकिन आप ऐसा नहीं करेगी। उन्होंने जालंधर उपचुनाव में बहुत खराब प्रदर्शन किया, यानी कि कांग्रेस ने बहुत खराब प्रदर्शन किया और वो इस गठबंधन में अपना राजनीतिक पुनरुत्थान देख रहे हैं। तो देखिए, इस तरीके के तमाम स्टेटमेंट्स जो हैं जिनसे हमने आपको रूबरू करवाया है। <clears throat> देखिए, राज्य में दो मुख्य प्रतिद्वंदी पार्टियां हैं, ये तो आप जानते ही हैं। और संभावित टकराव का संकेत देते हुए सीएम कहते हैं कि आम आदमी पार्टी ने लोगों के जनादेश के बाद पंजाब में अपनी पहली सरकार बनाई। राज्य में 2022 के विधानसभा चुनावों में पार्टी को अभूतपूर्व जनादेश दिया गया। हम चुनाव से पहले किए गए वायदों के अनुसार जनता की सेवा के लिए दिन रात काम कर रहे हैं और अब तक बिजली, स्वास्थ्य, शिक्षा, कृषि और किसान कल्याण और बुनियादी ढांचे के विकास और रोजगार सृजन के क्षेत्र में हमने इनक्रेडिबल काम किया है, जिसके बाद हमें बड़े पैमाने पर जनता का समर्थन मिला। अकेले चुनाव लड़ने का पक्ष लेते हुए वो कहते हैं कि आम आदमी पार्टी को पंजाब में कुल 117 में से बयानवे सीटों का एक ऐतिहासिक जनादेश मिला।
दिल्ली में तीन बार सरकार बनाई और गुजरात में तेरह फीसदी वोट हासिल किए और देश की सबसे युवा राष्ट्रीय पार्टी बन गई। वो कहते हैं कि ये सब अपने दम पर चुनाव लड़ने से हासिल हुआ है। देखिए, जब हम नेशनल लेवल की बात करते हैं तो आम आदमी पार्टी और कांग्रेस दोनों ही भारत इंडिया का हिस्सा है और पंजाब कांग्रेस शुरू से ही राज्य में किसी भी तरह से आपके साथ गठबंधन के हक में थी ही नहीं, जबकि हाल ही में वित्त मंत्री हरपाल सिंह चीमा ने कहा था कि आप कांग्रेस के साथ मिलकर चुनाव लड़ेगी। अनमोल गगन मान और सीएम भगवंत मान के बयान के बाद अब मामले में नया मोड़ आया और बताया जा रहा है कि अब आम आदमी पार्टी ने भी केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ सहित राज्य की चौदह सीटों पर लड़ने का मन बनाया है। राज्य की तेरह संसदीय सीटों में से केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ के अलावा छह का प्रतिनिधित्व कांग्रेस द्वारा किया जा रहा है। राज्य कांग्रेस की बैठक में आपके साथ मिलकर चुनाव लड़ने का कड़ा विरोध किया गया है और कांग्रेस के नेताओं का कहना था कि इस तरह के गठबंधन का लाभ सीधे तौर पर शिरोमणि अकाली दल को होगा। तो कुल मिलाकर ये घटनाक्रम इतना महत्वपूर्ण क्यों है? सवाल है कि ये जो पूरा इंसिडेंट हुआ है, जो स्टेटमेंट्स आए हैं, ये क्यों इतने मायने रखते हैं? ये इसलिए मायने रखते हैं क्योंकि देखिए, दोनों पार्टियां राष्ट्र स्तर पर भाजपा को चुनौती देने के लिए बनाए गए उस इंडिया अलायंस का हिस्सा है। हालांकि पहले वित्त मंत्री चीमा ने कहा था कि पीसीसी की प्रतिक्रिया का कोई मतलब नहीं, क्योंकि दोनों पार्टियों के राष्ट्र नेतृत्व ने एक साथ चुनाव लड़ने का फैसला किया। उन्होंने कहा कि अपने मतभेदों को दरकिनार करते हुए हम विपक्ष को चुप कराने के अपने प्रयासों में भाजपा को सफल होने से रोकने के लिए एक साथ लड़ रहे हैं। कांग्रेस नेताओं की राय थी कि अगर वो गठबंधन के साथ आगे बढ़े तो प्रमुख विपक्षी दल के रूप में उनकी भूमिका समाप्त हो जाएगी। तो इस बार बारे में पंजाब कांग्रेस के अध्यक्ष अमरिंदर सिंह राजा वड़िंग का भी कहना है कि कांग्रेस आलाकमान ने उन्हें तेरह सीटों पर चुनाव लड़ने के लिए तैयार रहने को कहा है। अब इसी नोट के साथ आप सभी से इजाजत लेंगे। डिकोड द कोट्स में आज के लिए इतना ही, लेकिन Jus Hindi के बाकी प्रोग्राम के लिए जुड़े रहें और प्रोग्राम से, प्रोग्राम को लेकर, Jus Hindi के तमाम अदर प्रोग्राम्स को लेकर भी यदि आप किसी तरीके का कोई फीडबैक देना चाहें तो जरूर दीजिएगा। फीडबैक के साथ आपके सजेशंस का भी हमें इंतजार रहेगा। नीचे दी गई ईमेल आईडीज पर आप हमें मेल कर सकते हैं। फिलहाल इजाजत, नमस्कार।